हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है फार्मा एजुकेशन यूट्यूब चैनल पर। मैं आपका दोस्त मनोज यादव आज फिर से आ गया हूं एक नया टॉपिक लेकर के। आज हम लोग यहां पर बात करने वाले थे साथियों क्वालिटी कंट्रोल ऑफ ड्रग्स। हमने इसकी बातें कर लिया था, इवोल्यूशन ऑफ ड्रग्स इसकी भी बातें कर लिया था। आज हम लोग बात करने वाले हैं जो हमारे अगला टॉपिक है उसके बारे में। तो हमारे जो टॉपिक्स हैं वो टॉपिक्स हैं यहाँ पर method for evolution of drugs. तो इसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। हमने बात कर लिया था केमिकल्स और फिजिकल्स के बारे में। आज हम लोग बात करने वाले हैं बायोलॉजिकल इवोल्यूशन क्या होता है। अगर आप नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का जो अपना टॉपिक है। बायोलॉजिकल इवोल्यूशन का मतलब वो क्या होता है, जैव उद्विकास। जो हमारे ड्रग्स हैं उनका विकास कैसे हुआ है। The estimations the estimation of the potency of crude drugs is done by means of its, मतलब जो एस्टिमेशन ऑफ पोटेंसी है, पोटेंसी का जो हमारा क्या है एस्टिमेट है of crude drugs, crude drugs के लिए वह क्या है, इसका मतलब क्या है, effect on the living organisms, कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे जो हमारा क्रूड ड्रग है ये किस प्रकार से इफेक्ट अपना शो करता है। लिविंग ऑर्गेनिजम्स कौन-कौन से हो सकते हैं, जैसे माइक्रो, जैसे सॉरी बैक्टीरियल, फंगल ग्रोथ और एनिमल टिश्यूज और the entities animals, it is called the bioassay. ये सब क्या होते हैं, ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनके ऊपर हमारे crude drugs का क्या हो इफेक्ट शो करे, कितनी उसकी पोटेंसी है शो होने की, उसको हम जब कैलकुलेट करें वही उसका क्या है साथियों, बायोलॉजिकल इवोल्यूशन है। ठीक है, bioassay is the measure of sampling. Bioassay क्या है, एक प्रकार से मेजर ऑफ सैंपलिंग है। सैंपल का जो हमारा क्या है एक मानक है, उसी को हम बायोएसे कहते हैं। Being tested capable for the producing the, वो कैपेबल है, ठीक है, प्रोड्यूस करने के लिए the biological effect, biological effect को प्रोड्यूस करने के लिए वो क्या है, कैपेबल है। ऐसा सैंपल जिसकी हम मेजर्स करते हैं that of the standard preparation, जिसको हम स्टैंडर्ड प्रिपरेशन के थ्रू हम किसी भी crude drugs की जो सैंपलिंग्स है उसके बारे में अगर हम करते हैं या उसके बारे में हम कुछ बात जानकारी प्राप्त करते हैं तो उसी को बायो एसे कहते हैं। अब हम बात करने वाले हैं यहाँ पे मार्फोलॉजिकल इवोल्यूशन या ऑर्गेनोलिप्टिक इवोल्यूशन, ठीक है, जो आप सिलेबस में है। तो हम इस टॉपिक पे आज बात करने वाले हैं। पहला है it is refer to evolution of drugs by colour.
यह हमें कैसे पता चलता है? It is refers to evolution of drugs. Drug का इवोल्यूशन कैसे हुआ है उसको हम कैसे पहचानेंगे, ठीक है, उसके कलर के द्वारा, ऑर्डर के द्वारा, टेस्ट के द्वारा, साइज के द्वारा, शेप के द्वारा, स्पेशल जो स्पेशल फीचर्स हैं, कुछ ऐसे जो फीचर्स हैं जिनके द्वारा हम उनको क्या करेंगे, उनको हम पहचानेंगे, उनकी मॉर्फोलॉजी को देखेंगे, जैसे टच करके, टेक्सचर करके, ठीक है, या फिर उसके साउंड के through. The study of form of crude drugs, हम crude drugs कहाँ से प्राप्त हो, कैसे प्राप्त होता है, उसकी मॉर्फोलॉजी क्या है, descriptions, wide descriptions the form of morphology. जब हम उसके मॉर्फोलॉजी की क्या करते हैं, डिस्क्रिप्शन करते हैं, तो उसी के अध्ययन को क्या कहते हैं, यहाँ पे मॉर्फोलॉजिक इवोल्यूशन कहते हैं। The adulteration of seeds of the Strychnos nux vomica with the seed of the Strychnos nux blanda or the Strychnos potatorum carve with Indian dill Alexandrian senna with dog senna is defined as by morphological techniques. मतलब कहने का है कि जो मॉर्फोलॉजिकल इवोल्यूशन है साथियों, इसमें से हम ड्रग्स के क्या-क्या करेंगे, उसके मॉर्फोलॉजी के बारे में जो भी हम जानकारी प्राप्त करते हैं उसी को मॉर्फोलॉजिकल इवोल्यूशन कहते हैं। जैसे एडल्ट्रेशन ऑफ सीड्स, जो सीड्स है उसमें किसका मिक्सर है, जैसे स्ट्राइकियो, स्ट्राइकियो कियोनोस, Strychnos nux vomica with the seeds of Strychnos blanda, इनके साथ की जो एडल्ट्रेशन है उसी को हम कहते हैं मॉर्फोलॉजिकल इवोल्यूशन, या तो फिर हम कह सकते हैं स्ट्राइकियोनोज पोटेटरम, ठीक है, पोटेटरो, पोटैटोरम, ठीक है, कार्वे विथ इंडियन डल, इस प्रकार से हम इसको मॉर्फोलॉजिक इवोल्यूशन कहते हैं। ये कुछ एग्जांपल्स टेक्निक के थे, ठीक है। अब आगे हम बात करते हैं, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। चलिए माइक्रोस्कोपिक क्या होता है उसको समझ लेते हैं। Microscopic evolution, the microscopic evolution is also covers study of the constituents by application of chemical test to small quantities of drug in the powders from form और the histological sections of the drugs microchemistry. यानी कहने का मतलब यह है कि हम chemical test of small quantity of drugs in powder form, हम जब केमिकल केमिकल टेस्ट करते हैं छोटी कम मात्रा में लेकर के ड्रग्स को एक पाउडर फॉर्म में, ठीक है, उसकी जो अध्ययन करते हैं कॉन्स्टिट्यूएंट्स की, उसके प्रयोग क्या हैं बायो प्रयोग के द्वारा, उसी को हम कहते हैं माइक्रो इवोल्यूशन। क्या है? माइक्रोस्कोपिक इवोल्यूशन, ठीक है। Cover study, also cover study the constituents, constituents की हम स्टडी करते हैं by application of chemical test, chemical test के उपयोग के द्वारा, ठीक है, कितनी कम मात्रा में ड्रग्स को, ड्रग जो भी है उसको हम पाउडर फॉर्म में अगर हम ले करके उसके स्टडी करते हैं, उसका एप्लीकेशन जानते हैं, तो वही हमारा क्या कहलाता है, माइक्रोस्कोपिक इवोल्यूशन कहलाता है, ठीक है। This method allow more detail examination of a drugs. इस मेथड को हम बहुत अधिक, अ, अनेक मतलब अलग-अलग तरीके से इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, इसका परीक्षण कर सकते हैं आप ड्रग्स, ड्रग्स का इसमें हम डिटेल से क्या कर सकते हैं, जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। It can also be use to identify, इसका प्रयोग हम, अ, आइडेंटिफाई ऑर्गेनाइज्ड ड्रग्स के लिए भी कर सकते हैं। देयर नो हिस्टोलॉजिकल कैरेक्टर, और इसके हम जो हिस्टोलॉजिकल कैरेक्टर्स हैं उसको भी हम आइडेंटिफाई इस मेथड्स के थ्रू हम कर सकते हैं, ठीक है। Histological studies are made from very thin sections of drugs. हम हिस्टोलॉजिकल अगर स्टडी करते हैं तो ड्रग्स के जो भी वेरी बहुत ही पतले, बहुत ही थिन जो भी सेक्शंस हैं उनकी अध्ययन को करते हैं, ठीक है। Microscope by virtue of the its property of the magnifying permit the minute structures under study to be enlarged can be used to confirm the structural details of drugs from plant origins. मतलब कहने का है microscope by virtue of its property to magnify, magni microscopes का जो भी प्रॉपर्टी है कि हमें कितना भी छोटा से छोटा जो भी हमारा कंपाउंड्स है या जो भी हमारा ड्रग्स है, हम उसको क्या करते हैं, बड़ी साइज में, माइन्यूट से बड़ी साइज में उसको देख करके उसके कैरेक्टर के बारे में, उसके स्ट्रक्चर्स को कंफर्म करते हैं और उसके हम अध्ययन, उसके बारे में अध्ययन करते हैं। यही हमारा माइक्रोस्कोप है या माइक्रोस्कोपिक इवोल्यूशन है। तो सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ये आपका सेकंड पार्ट था, तो मैंने इतना आपको समझा दिया, बहुत कुछ समझा दिया। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। चलती है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।